वेलकम टो माई चैनल जीतू सूपर पीजन में आप सभी भाईयों का सुवागत है दोस्तो आज अपने पास यह भाई आये हैं जी वेस्ट बंगोल से बंगोल से हो ना भाईया तो वेस्ट बंगोल से यह बाईया है जोडे लेने के लिए और कवुतर लेने के लिए तो इनको कि दूर से आये हैं यह भाई ठीक है भाई आप पहले भी अपने से कवुतर ले गए थे ना यह बाई ले जा चुके हैं और रिजल्ट अच्छा है उनका उड़ाया आपने कितना गंटा आटनो गंटा उड़ा था और एक मैंने तुम्हें याद हो तो मैंने का लिया कि कितना उड़ी वह 10 गंटे तक चली गई थी चलो बहुत अच्छी बात है भाई 10-10 गंटे तक इनके पास हमारे कवुतर चले गए तो एक कवुतरी यह लेकर आये हैं यह वाली पकड़ो कवुतरी पकड़ो ठीक है इसका उस टैमें उड़ाने के लिए लिए तो आज इसका जोड़ा सट गिया है तो इस कवुत रिजलड भाई से पूछेंगे क्या रहाई अपने से गए थी डाने कर पहत। इसके साथ का नरोर दिखाओ जो मैंने अभी जोड़े में लगाए है तो ये भाई कलकत्ता से आये थे भाई बहुत दूर से आये थे विचारे ठीक है सबसे बड़ी बात ही है भाई तनी दूर से कोई बंदा आता ना विश्वास करके ही आता है ठीक है आप भी समझदार हो कलकत्ता कोई यहां तो है नहीं कोई 200 किलो मेटर 100 किलो मेटर की जल्दी आ जाएगा देखो यह कोउतर सेट किया भाई हमने इस कोउतरी के साथ यह लाल चिन ना ठीक है और मैंने भाई को बोला है अगर उड़ा हो तो इसको जोड़े में से हटा के उड़ा भी लेना ठीक है भाई अगर बाजी बुजीम उड़ाना हो तो इसको जोड़े में से हटा के उड़ा ठीक है यह कवुत्री जारी है यह कवुत्री हमने इसके साथ लगाई ए ठीक है दोस्तों तो बाग की कमेंट करके आप जुरूर बताना भाई कैसे लगे खुट्र हमारे ठीक है और बाशा बाई कुछ बोलना चाओगे आप कुछ भी आपने जो देखने वाले हैं भाई हैं प ये भाई कलकत्ता से आए थे कलकत्ता में कोन सी जगा है आफकी बारदुमन तो भाई ये बड़ी दूर से आया भाई खीक आपके इसकी लैंग्स से आपको पता से बादे हो कैम अपने दोस्तों बाकि आप कमेंट करके जरूर बताना आपको कैसे लेगे कहुत्तर और इस भाई के पास अच्छा रिजल्ट आया था तब ही ये भाई दुबारा आया बाशा भाई क्योंकि कलकत्ता मेरे खाल यहां से 1500 किलोमेटर तो होगा तो इतनी दूर से आना भाई कोई असान बात नहीं होती रिजल्ट आया जबी भाई दुबारा आये हैं तो ये कब उतर दीए भाई को ठीक है दोस्तों कमेंट करके बताना अब मिलते हैं नेक्स वीडियो में